नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel medical info में। मैं आप सभी का दोस्त शिवम सैनी। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं IGcon Beauty cream के बारे में। आज हम इस video में बात करेंगे इसके फ़ायदे और नुकसान के बारे में, इसे कितने दिनों तक प्रयोग करना चाहिए, इसे किस प्रकार प्रयोग करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको चाहिए तो बने रहिए हमारे video के लास्ट तक। और दोस्तों, यदि आप हमारे channel medical info पर नए आए हैं तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप हमारे channel को subscribe Karen, साथ में well I can को प्रेस करें ताकि हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों, चलिए समय वेस्ट न करते हुए हम video को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं IGcon cream के मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के बारे में। तो दोस्तों, इसे Lifecom pharmaceutical India private limited द्वारा निर्मित किया जाता है। और अब बात करते हैं इसमें मिले हुए इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो दोस्तों, इसमें हाइड्रोक्यूनोन, ट्रेटिनोइड और मोमेंटासोन मिला हुआ होता है। बात करते हैं IGcon cream के मार्केट प्राइस के बारे में। तो दोस्तों, ये आपको मार्केट में डेढ़ सौ रुपये में ट्वेंटी एम जी की क्रीम मिल जाती है। अब बात करते हैं IGcon cream के यूज के बारे में, इसका यूज कहाँ कहाँ किया जाता है। दोस्तों, इसके यूज की बात करें तो ये क्रीम आपके चेहरे को निखार कर उसे चमकदार बनाती है, चेहरे के दाग धब्बों को मिटाती है, काले निशान को जड़ से ख़त्म करती है, डार्क सर्कल को मिटाती है, पिंपल्स की समस्या को भी दूर करती है, यानी कि एक्ने की समस्या को भी IGcon cream दूर करती है, झुर्रियों को ख़त्म करती है आदि इसके यूज हो सकते हैं। अब बात करते हैं IGcon cream हमें किस प्रकार प्रयोग करनी चाहिए। इसका उपयोग हमें रात को सोते टाइम करना चाहिए और सुबह उठते ही इसे साफ पानी से धुल लेना चाहिए। इसका इस्तेमाल करने के बाद हमें धूप में बिल्कुल नहीं निकलना चाहिए। कुछ लोग ज़्यादा और जल्दी गोरा होने के चक्कर में इसे दिन में दो तीन बार प्रयोग कर लेते हैं और नुकसान कर बैठते हैं। इसका उपयोग हमें रात को सोते समय ही करना चाहिए। और दोस्तों, इसका उपयोग करने से पहले हमें अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर कर लेनी चाहिए। अब बात करते हैं IGcon cream के side effect के बारे में। इसके side effect भी होते हैं, जैसे कि त्वचा पतली हो सकती है, त्वचा रूखी हो सकती है, त्वचा पर खुजली हो सकती है, त्वचा लाल हो सकती है, त्वचा पर जलन हो सकती है आदि इसके side effect आपको देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं IGcon cream लगाने के बाद हमें क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। तो दोस्तों, अगर IGcon cream लगाने के बाद आपको एलर्जी महसूस होती है तो इसका उपयोग हमें नहीं करना चाहिए। इसका उपयोग आप चेहरे के अलावा अन्य किसी प्रभावित त्वचा पर भी कर सकते हैं। इसका उपयोग करने के बाद यदि आपके चेहरे पर जलन व खुजली होती है तो इसका उपयोग हमें नहीं करना चाहिए। और दोस्तों, इसका उपयोग करने से पहले हमें इसकी एक्सपायरी डेट जरूर चेक कर लेनी चाहिए। यदि इसका उपयोग आप एक हफ्तों तक लगातार करते हैं तो आपको बेहतर रिजल्ट देखने को मिल सकता है। मैं आशा करता हूँ ये video आपको पसंद आया होगा। अगर ये video आपको पसंद आया हो तो video को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।